अज सारे जगत ने मान लिया है कहीं जैन धर्म सा कोई नहीं है साबित किया विज्ञान ने भी अब गहरा ग्यान ऐसा कहीं नहीं है ये तिनों लोक में ये तिनों काल में ये चारों दिशा में जै बनता है जैकारी है अतित अनागत धर्म ये शाश्वत आन है शान है महान है धर्म को प्रणा है आजना आपना प्रथम वक्ता स्रीमती मालानी बेन कोबावाला नो एक टूंकमा परीचे आपू योग आजना जमना मां बहुँ प्रचलित विशाई चे आखी दुनिया ने अनु गेलू लागियू छे तेनी उत्पत्ती क्या रहे थाई एक संचोधन नो वीशाई चे परन्तु जैन सास्त्रों मा अने अन्य सास्त्रों मा योगनो उल्लेख लगबग मोटा भगना बद्धत सास्त्रों मा चे मालानी येबेनने येमनो अनुबव छे अने कितलाई लोकों येमने योग द्वारा डिप्रेशन, आर्थास्ट्रीस, डायबिटीस, बीपी, आर्ट डीसीस, ओबेसीटी, येमज कीडनी डायलिसीस जेवा गणा रोगों मा येमनी योगनी प्रकियाधी गणा बदाने सारी रात थाई जे अने येनू रिजल्ट पन सारू अवेलू छे बचात गामों ना उत्थान अर्थे मंगल के सहुर फांडेशन नामनू एक पब्लिक चरिटेबल ट्रस्ट चाले जे तेना मालानी बेन फांडर ट्रस्टी जे छेला सातेक वरस्ती दर्दियोंने काउंसेलिंग रेकी सुमेक थेरापी द्वारा गणा रोगों मा ट्रिक्टमेंट आपी रेया चे अने येनों लाब घणी बदी व्यक्तियों लिधेलो छे योग सामाटे जीवन मा जरूरी चे तेना धावा जीवन मा केविरी ते लाब बेर भी सकाए ते वीशेनी रस्प्रत माहिती अप पस्तित मानुभव, मन्चस्त मानुभव, तेमाज ज्ञान पिपासुजे जिगनासा धरावता समस्त जीव आत्मा होने, आ आत्मा थकी प्रणायम करूछू, आत्मा शब्दे एटले उल्लेक करूछू के बाईया ओलख आपने आ नाम्थी मोणी छे, बाकि आपने बद्ध जेक शुद्धत्वन पामेलाईक जीव आत्मा चिये, आने योग आपने ए आत्मा नी शुद्धी प्रत्य लईजाये छे, आम तो विश्वभर्मा चर्चातो आ विशय छे योग, आने देश-विदेश मा, आंतर्रास्ट्रियक शेत्र पन अभूदपुर्व ख्याती पाम ए आपनी पासेज छे, ए हजी सुदी कोईक ने, के घणा बदाने समझ नथी पड़ी, एवो केवाई छे, के विश्मी सदीना उत्रार्ध मा, जयरे आ योग नी उत्पत्ती नो जयरे ख्याल आव्यो, के योग उत्पन न क्यारे थायो, तो गीता मा एवो करूछे श्री कृष्णा है, के विश्णु ए, ते सूर्या ने आपयो, सूर्या ते मनु ए, मनु ने आपयो, सूर्या है, मनु ए एक्ष्वाकु ने आपयो, और एक्ष्वाकु वंश जहां थी स्टार्ट थो, त्यहां थी पछी राजा, महराजा, रूशी मुनियोज बद्धाएज आ योग नो साधना करी छे योग साधना रूपे पण छे अने साधक रूपे पण छे एवु नथी के योग ए संसारिक व्यक्तियोज ना अपनावाए खुब सुन्दर अने समझवा जे वो आ योग छे फक्त रूशी मुनियोज आ करी शके एवु पण न थी शाईव धर्ममा एव किदू छे के शीव एना प्रणेताचा परन्तु पाँच हजार वर्ष पूर्वे मोहेंजो दड़ोमा जे अवशेशो मल्या अने तेमा जे प्रतिमा जियोगे मुर्तियों मल्यी तेमा घणी बदी मुर्ति आपणा रुश्यपदेव भगवान नी हती जेने घणाए हिरण्या गर्व एवु नायमा प्यूतु घणाए शैव तरीके ओडख्या अने घणाए विश्णू तरीके ओडख्या तो योगनी उत्पति रुश्यपदेव भगवान ना काड थी शे तेमनी बैदीकरी ब्राम्मी अने लिपी लिपी ने तेमने बद्धीज लिपीओ शिखवाडीती अने ब्राम्मी ने बद्धीज कड़ाओ आपीती जे आपड़े कहीचे बहुत्तेर कड़ाओ पुरुश्योनीने चोंसट कड़ाओ स्त्रियोनी एमानी आ एक कड़ा अधुभूद एवी आ योग कड़ा छे जे संसार मा होई के साधूत्वमा होई संसारियो माटे पन आ योगनी कड़ा खुबत जरूरी छे बगवान श्रेकृष्ने गीता माँ पन अर्जुन ने बहुत सरस्रितना कयुतु के ग्ण्यानी करता पन योगी उत्तम छे जेतला रुशी मुनियो जे पन तपस्चर्या करेच के कोई गंधे प्रकारे जे साधना करता होई ते पन साधनाव करता योग उत्तमचे माटे तो 접종िन व जरूरी नती तेना मैटे साधूपणू जलेवु संसार मा रहिने पन योगत्व पामी शकायाँ छे अने आ योगत्व पामवा माटे आपणे योगने समझवो पड़े संसार माँ धर्म, अर्थ, काम अने मोक्ष आ चार पुरुशार्थ मनाया छे धर्म कयो? आपणे तो धर्मे ताने जडतानू स्वरू पापी दिदू छे धर्म यह न थी के क्रियाकांड करो धर्म यह न थी के चुस्तता ज़ेमा जडता होई धर्म छे जने धर्म यह छे के जी बीजाने शाता आपे धर्म यह छे के जीव प्रत्य, जीव प्राणी मात्र प्रत्य दया होई अने ए मूड धर्म आपणने 24 से तिर्थांकर आपड़ा जे महा पुरुषो के भायाचे तेमना तरफ थी आपणने मलेव छे तेमने कई तु के हुँ जीवीने बतावो छु ते मारा जीवन प्रत्य नजर करी अने तु जीव जे मने पुज जे एवु नतु कईयु पणे केंप पुज आएवु आगल कईश एमना जीवन द्वारा आपणे एवु जीवन जीवी अने मोक्ष नी प्राप्ति केवी रिते करवी तेनी समझ आपणने आपी छे तेमने जडता नथी आपी व्यक्ति पुजाने तेवो क्यारे महत्व नथी आपियु के नथी पंथ पुजाने महत्व आपियु बध्धाज सर्खा अने ते आजनाकार माने अननतकार्थी आचालिव आवियु छे रुषबदेव भगवाने तो कहुतु पण हेम चंद्राचार्य श्री जीए पण आज वस्तु समझावी थी कि जे उत्तम छे तेने ग्रहन करो जे अधम छे तेनो त्याग करो अने उत्तम ताने तेमने हमेशा आगल करी अने तेमने पण श्री हेम चंद्राचार्य जीए पण ए समय पण कलिकार सर्वग्न कहवायाता अने ए समय पण एमने योग शास्त्र नी रचना करीती कुमार पार राजाना राज्यमा खुप सुन्दर हमने अमारी प्रमर्त प्रवर्ताव्योतो आ योग छे अने योग एटला माटे जरूर छे के शरीर, मन अने आत्माने पवित्र कैम बनावो ते योग आपनने शिखवे छे योग तरफ जवामाटे आपणे गणा ब catastrophic के योग अलग योग विशे पण अलग-अलग भ्रांतियों पने छे गणा बदा योग जाहिमके हर्ठ योग, राज योग, लई योग, मंत्रयोग, ग्ण्यानः योग, तंत्रयोग, बद्धाज योग के ज्या जह पन तेमा थी उत्तम छे राज योग योगियों जारे हट योग तरफ प्रवर्ते चाई के जाई चे त्यारे ए अमुक साधना रुपी प्रवास होई छे पन राज योग ए संसारी अने साधू बन्ने न उप योगी छे बगवान मावीर के जेवो उत्कृष्ट योग साधना ने लिधे योगी श्वर केवायाता अने एकला मावीर स्वामी नहीं आपणा 2424 तिर्थं करोय योग नी साधना करी होती त्यारे ज तेमने एटला उपसर्गो सहन करी शक्या हता उपसर्ग सहन करवा सहली बात नाथी आपणने अमस्तु के एक माखी पन बन बन तीवाय चे ने तो आपणे तरत हाथ परी जाय चे कि मच्छर करडे ने तो आपणने तरत सिसकारो बोले जतो है चे जरे भगवाने तो घणा बदा उपसर्गो सहन करया चे समत्व केडवाय चे योग द्वारा अने आ शरीर मन अने आत्माने एकत्व केवी रीते आपवू ते योग शीखवे चे योग साधना मा जोडावाय माटे उत्तम एवू धायरिया जोईए दीरज जे पहलो गोण चे मैं श्री अशक दामाणी नी रहा जूएते मा वाँची अने पच्छी मनें थेओ के शू माँज रहा जोती हाशे गणा एवा जीव छे के जे गणी बदी रहा जोता हो य छीचे जे गणी मा एवी पंढ चे के जे रहा नाती जोई शक्ति आजना जमना अमा हूँ गणी मा अवरों हू तो अटल्व पधू फास जाने आ करीकाड पेलू करीकाड आम जोयेते Mind Noiosa दिराज ना थी, धायरिया ना थी, खुब सुन्दर भूक में एमने कव्यू छे के जी राज हुए ते मैं पण आपड़े कोईकना मेंटे पन जो पैंट-दस मीट पन राज होई पड़े ने तो आपड़े अकड़ाई जहिए चा शालू टाइम थोईगा महारू बगड़ी ज तो सौथी पहलो गुण योग साधना मां जवा मांटे धारीय जोई अने साथे साथे हिम्मद पन जोई त्रीजू एवे चे तत्व जणयान घणयाननी तो पहल्लिज जरूर छे एलेले के तत्वार्थनू जणयान पन जोई के तत्व शूँ छे? व्यक्तिने व्यक्ति तर निहाडवो अने एक आत्मा स्वरूप निहाडवो एक बहु जुदू थाई जाएचा अन्ने ए फ्यक्तिने जो आप जीव आत्मा तरीके स्विकार्शो तो ए तत्व ग्नान लाधिता के साधिता वार नहीं लागे अने चोथू आवेचा द्रड निश्चा है डगवू नहीं जे आपड़ा 24 से तिर्थं करोर मा ए द्रडता हती के डगवू नहीं सहन शक्ति केडववी तो आत्मा शाक्षातकार थाई शके नहीतर नहीं थाई शके योग शब्द आवयो संस्कृत शब्द यूज धातु शब्द पर्थी योग केवायो अने एनो अर्थ थाई छे जोडाण जोडाण अहीं जोडवू बोखुब सरस पन जोडवू शेने जोडवू तो कैचे के शरीर ने मन साथे जोड़ो अध्भू तेवू अपन या मन आप्यू छे मनुष्य पासे पांच इंद्रियो छे पांच कर्मेंद्रियो अने पांच ग्नानेंद्रियो अने ए बद्धीज इंद्रियो ने ज्यारे केडवो त्यारे मन केडवाई छे एमने मन नथी केडवादू स्थूल काई रिते शरीर रिते आपने या बैठा होई ये छे पण मन थी आपने या नथी होता मन क्या है माकडानी जेम भूम तुओ छे तो ये ना चाले शरीर अने मन मा एकत्वा आवे तो योगनी शरूवाद थाए हुँ जेक्षणे ज्या छू त्या जे स्थिती मा छू इस थिती मा अने जे स्वरूपे छू इस स्वरूपे स्विकार होवो जोई है तो ये योगनी शरूवाद थाए तो शरीर अने मन ने एक करवू जोई है पड़ मने घणिवार कोई के के एक केवी रिते थाए जरे हुँ योग एक्सराइस के कई पड़ हुँ योग नास आसन के कई पड़ा होती हो तो मनमा बीजुद चाल दोए कि अवे what next मारा आणा पचे आ काम छे ना आणा पचे आम काम छे ना आम करवानू त्यम करवानू बद्धू जोच चे पड़ने तमे तमारा प्रत्य तमे एक समाई तमारा पोता नी जात माटे जो फालवेो चे तो त्यां स्थीरता केम ना केडवी शक्की आपणे, एटलो समय जे आपणने सामाईक द्वारा पण कई छे कि 48 मिनिट नी सामाईक लईने बैसवू कटाशना पाथरीने बैसी जोवू हाथमा चरवणों मुपत्ती होय पण स्थीरता नथी होती, मन बीजे भटकतु होईच्छा भाईयो होई तो बिजनेस ना केटला पण कामो याद आवता होय अने बेहनो होई तो भाई जोजे नंदर रसोडा माँ काई उप्रही तो ना जतुने अरे बिला बाबा याम करी ना खियू बहुवे शू करियू, दिक्रिये शू करियू, तथा वो बहुचे संसार माँ श्या माटे, जया जे स्वरूपे बैठा छे, ए स्वरूपे आपने जो एटलो समय पोतानी जात अने मन नियाई ना आपी शक्ये तो एक कर्म के एक रिया कोई फल आपतु न थे अने माटेज योग एक उत्तम एवु ज्ञान अने एक उत्तम एभी विद्या आपी शे आपने इश्वरे यूज दादोले तनने मननी साथे जोडो, मनने आत्मानी साथे जोडो अने आत्माने परमात्मानी साथे जोडो आत्मा साथे ओ येटलां मेटे जोडानु के क्यारेक आपन अ शाता वेधनिय कर्म, रोगस्वर्ुपे आपना शरीर में आवता हुय छे आत्मा ने न ती अड़ता, शरीर में आवता हुय छे पण छता ए आपने आत्मिक लेहलियें ये चे क्या मने थ हयु छे महरी साथेज क्यम आम मैं तो एहुँग्यारे कोईनू कशु खराब इच्छीन नथी छत्ता महरी साथेज क्यम आम थोईू मनेज क्यम आउँ आपियु भगवाने के मनेज क्यम आवो रोग आपियो पने दरेक जीव मात्र पोताना कर्मा धिन भोगावतु हुई छे कर्मनो करता अने भोगता आत्मा पोते छे अने आत्मा अश्वरीर मा रहलेलू छे माते छता ए आत्मा ए बाहिया मोह रूपी अंकुष नती राख्यू त्यहरे ए शरीर ने लेप्यू छे काण के शरीर ने साच्चवानी जवाबदारी पण ए आत्मा नीज छे पण आपड़े बहुज मोहमा रागमा एटला बदा लिप्त थेगाया होईये छे के टेस्ट आपड़े जीबनों स्वाध पहलो यादावे अने गमेते गमेते अंदर नाखी है एटले आ गटर रुपी शरीर में पछी ये तेहां थी रोग उत्पन थाए अथ्वा तो आपड़ी जे प्रक्रिया चे शरीर नी तैने समझिया वगर आपड़े जे काम करता होईये तैना द्वारा रोग उत्पन न थाईचा तो आत्मा पोते ज कर्मनों करता आने भोगता छे ए आत्मा भुली जाएचे त्यारे अनने त्यारे एवु वीचारी लएचे कि आम मनेज थाईचे ए शाता केडवता पण योग शीखवेचे अने माटेज योगना आठ अंगो गयाचे राज योग माँ आठ अंगो आपयाचे पातन जल मुनिये पण आपण जे योग शास्त्र आप्यू छे एमा पण आज छे रुशब देव भगवाने पण आपण जे योग शास्त्र आप्यू छे तेमा पण आज छे गीता माँ पण सार एकज छे फक्त व्यक्तिये व्यक्तिये तेना जजवात एदले के पोताना नियमों बदलाता होई छे पण हूँ आज एक रिक्वेस्ट करिश के के शास्त्र आने शास्त्र सात्ये क्यारय चेडा ना करवा शास्त्रने स्विकार्वू अन्ने कदाच आपड़ू पोतानू मन्तव्य होई तो एम केवानू के मारू मन्तव्य आछे पण हुझ शास्त्र छू ए ना हो उजुए के मैं बनाव्यू छे के मारू केवू आम छे योग्याने अयोग्यानी परक मनुष्यमा नहीं होई तो कोना माहशे के मनुष्य एक एवो जीव छे जे इश्वरे ए जीव एवो बनाव्यो छे के तेने कर्म करवानी पोतानी आगवी सत्ता छे अन्ने मनुष्य भव माज ते मोक्ष रूपी पद पामी शके छे माटे देवो पन मनुष्य भव मांगे छे देवत्व मेढवो पन सहलू न थी पन मनुष्य भव मेढवो अगरामा अगरो छे अन्ने आ मनुष्य भव मेढवया पछी आपणी पासे रनेली जो आटली सरस विद्या आपणे जो शुद्धत्व राखिया ने ग्रहन ना करिये तो मनुष्य जेवो मुरख भी जो कोई न थी योग नी व्याख्या के शब्दनो अर्थ तो आपणे समझे आपणाई जे अस्टांग योग विश्य हूं समझाविश ते पहला योग विशे थोड़िक ब्रांती हो छे यूं केवा मैंगू छू के योग ए सन्याशी नो जुवेश न थी समतानो अभ्यास चे दे दरेक जीवे केडववा चे हो छे समत्व केडववू समभाव केडवो कोई पन समय संजोक परिस्थितीने आपणे स्विकारी लेवी तेने तेस्वरूपे खुबत सुन्दर रिते टैकल करवी ए समत्व चे अवगुणोंने दूर करी अने गुणोंने ग्रहन करवा ए समत्व चे योग जीवन थी पलायनता नथी केड़ घर बार छोड़ीने उपड़ी जाओ हिमालाईमा तोज योग सदाए इभू पड़ नथी पलायनता नथी ए पलायन व्रुत्ती नथी जणावतु योग एक पुरुश्या अर्थ चे जीवन जीवानी कड़ा शिखवे चे कारवू पड़शे संसार मारईने पंचा तेनाथी अलिप्त केवीरीते रहवू आत्माने अलिप्त केवीरीते राखवो ते योग शीखवाडे चे अकर्मण यता नथी परम पुरुश्यार्थ चे योग योग कोई चमतकार पण न थी ते आध्यात्मा अन्ये विजनाननो समन वय छे शरीर आपड़ु एक खुबत सुन्दर सायन्टिफिकली यंत्र छे आ यंत्रने जो समझो अने मन अने चित्तनी व्रुत्यों ने जो समझ केडवीलो तो खुबत सुन्दर एवो योग सधाई जाए शा माटे थायचे, केम थायचे, आवदा प्रश्ण अने प्रश्ण नो जवाब आपड़ी जपाशे चे योग आपे चा योग एक प्रदर्शन नती, फलाणा आसनो आरीतना करिली दा, आटलू आ करिली दू, आटला कल्लाख हुन आरीतना रोकाई शकोछो से शासनमा क्या आटलू आ करी शकोछो, ए योग नती, योग कोई प्रदर्शन करवानी वस्तू नती जीवनने आनंद युक्त परिपोण अने सार्थक के विरीते करवू ते योग शिखवे छे बाहिया आडम बरोब्थी दूर जाई आत्मानी एले के बाहिया थी पर थाई अने आंतर सुधी पहुचाड़े छे योग अने शुद्ध आत्मानी ओलक करावे छे योग एना आठ अंगों कया चे यम, नियम, प्राणायाम, आसन, प्रत्याहार, धाणा, ध्यान अने समाधी आ आठे आठ अंग योगना जो समझी लईये तो बद्धूज आपड़ा आपड़ू जैनिजम आखुए माचा कशु वदारे करवानी जरूर नाथी यम एटले एनो अर्थ थाएचे नियंत्रण करवू पहलू अंग नियंत्रण पन शानू नियंत्रण करवू त्यां इश्वरे कविँ छो के हे जीव, आ संसार माँ जिव्वाय माटे यम नी खुब जरूर छे आनके तारो बाहिय वेवार, बीजानी साथेनो वेवार केवो होवो जोईए ते यम समझावे छे एमा पाच यम आप्या छे आपणने कहा छे अहिंसा, सत्य, अस्ते, भ्रह्मचर्य, अने अपरिग्र आपाच यम कहा छे जेने पाच गुणों जे आपणे केववा जोईए अहिंसा, दुख देनार दर्यक व्यक्तिना चितनी शान्ती जोखमाई छे जयरे ते अहिंसा तरफ वड़े छे त्यारे तेने चितनी शान्ती मड़े छे हिंसा हम्मेशा चितनी शान्तीने जोखमे छे उंगवान अती देती, एक वखत करी तो ना क्यू क्या रेक विचार कर जो कोईकने थपपड पण मारी दिदी होय आवेश में आवीने, पण पच्छी अंदर थी तमें हालवा मान्छा, किसा आलू खोटू थोई गवू, आवेश एवी वस्तु छे, कि एक वखत करावी देचे, पण पच्छी एने चेन नथी पड़वा काण के आत्मानो गुण तो अहिंसानो छे, हिंसानो नथी, पण बाहियमा जयारे आपड़े लेपाई गया छे, त्यहरे ते आपड़े एवु करीब एस्ये छे कोई पण भावावेश में आवी ने कई पण करवू, आजे भावनो आवेश जे थाई जाये छे, ते भावने समत्वा आपे छे योग माटे पहलू करू छे के अहिंसाथी वर्तन करो, जीव प्रत्य, प्राणी, मात्र प्रत्य, दयानो भाव दाखो श्या माटे, अने आत्मा सु पर्मात्मा पहलू विचारो, मने जे गन्तू नथी, तेहू बिजानी साथे के भी रिते करी शकू Simple definition, साधा मसाधी व्याख्या, मने जो आ वस्तू नथी गमती, महरी साथे कोई आवू वर्तन करी जाए, हू ना साखी शकू, तो महरे कोई बिजानी साथे एवू वर्तन करवू जोईए, ना करवू जोईए अहिंसा आमा आवी गई, आटला माच, सत्य, धे याने निष्ठा, जे माचे, जे परिवर्तन नथी थतू, परिवर्तित नथी, ते सत्य छे हूं एमकेश क्या माईक छे क्या डेस्क छे, तो ए छेज, पछे एमा परिवर्तन नथी, इश्वर छेज तो छेज, पड़े ने अनुभव वो पड़े, मने कोई आवी ना एमकेके बताओ, तो ए शक्य नथी, ए जोवो पड़े, पोतानी आंतर सुच थी एले सत्य ने पामवा माटे, हम्मेश या तहरू आचरण पन सत्य निष्ट हवू छोईए, छे तो छे, नथी तो नथी अन्य जया सत्य होई छे ने, त्या हम्मेश नीदर तावती होई छे एक बीजो गुण एड थाए छे आपड़ामाई, त्रीजू कईयो छे के अस्ते, हेले के चोरी न करवी कोई पन प्रकार है, कोई नी वस्तु चोरी लेवी ए जो चोरी नथी कई पन महरामाई शक्ती होई, हवा छत्ता जो हूँ, कोई कर्म, के महरू काम पन नथी करदी, तो ए पन चोरी जिसके वाए साधी भशामाईने काम चोरी कईये जा शक्य छे, एटलू तमें करी शक्ता हो, एटलू जो तमें ना करो, तो ए चोरी छे आपनी जातने संपोण समझवा माटे, पूण करवा माटे, के अपेक्षा वगर, कोई पन कर्म करवा माटे, आ अस्तेहिन अनुसर्वू जोईए स्वार्थी तो बद्धा करे, निस्वार्थ भावे करना राक एटला चोथू किदू छे ब्रह्म चर्या, ब्रह्म नी प्राप्ती माटे नी आवश्यक चर्या, एटले ब्रह्म चर्या ब्रह्म एटले सत्य, गणा बदा अर्थ ना विगटानो थता जाया छे, आगर थी पण खरे-खर जे कईू छे, ए आ कईू छे के ब्रह्म नी प्राप्ती माटे, जे चर्या करवी पड़े, ते ब्रह्म चर्या छा अने ए ब्रह्म चर्या पामवा माटे सत्यनी निस्ठा होवी जोईए, आचरण शुद्ध होवू जोईए बाहिया आडम बर्नो नाश होगो जोईए, अने आंतर नी सूझ होवी जोईए, आत्मा सु परमात्मानी परख होवी जोईए परमात्मा एटले उपरवाळो जे भगवान छे एज परमात्मा नती, अहीं बैठेला मारी साथेना बीजा जेटला पण जीवो छे ते परमात्मा छे तेमना मापण एक परमात्मा छे, परमात्मानु स्वरूप शुद्ध छे तो तेनी पन परख थावी तो ब्रह्मयचर्यानी प्राप्ती थाए एमनेव ब्रह्मयचर्यानी प्राप्ती नथी थादे अने पछी आवेचे आ परिगरह खुबसुंदर आजना जमानानो क्याई संतोषयच नथी आ जोईये, पेलू जोईये, घरमा एटलू बदू वसायलू होई छता पन नवु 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 अ परिग्र हेम चंद्राचारिय श्री जिये, कुमारपाड राजा ना राज्य वखते पन आ वस्तु समग्र नगर में जाहेर करीती के जरूर यात पूर्तु जुर्क राख जो वण जो तु नव संगर वु गांधी जिये पन आपने कईूतु खुब खराब परिश्तिती माथी जयरे पसार थवानू आवे चे ने त्यारे आ अपरिग्रह खुब उप्योगी थाई पड़े चे श्या मैटे जरूरी एटली आपड़ी पासे दरेक साधन सामग्री सगवड पूर्तु बधूज होई तो वधारानू कशूज वसाव वू जरूरी छे जरूरी एटला मैटे नथु के कारण के एट वधारे पड़तो राग, मोह, माया अने द्वेश करावे चे एटला मैटे अपरिग्रह कईू छे मारू, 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 अने ए मारू पछी छुट्टू ज नथी माटे अपरिग्रह कईू छे के अपरिग्रहने धारन करो जरूर पूर्तु राखो वण जो तु नवसंगरू बिजी एवी केटली ये व्यक्तियो छे के जने आपड़ा जिवु जिवन जिवानी लालसा होईचे जनी पासे कशूज नथी बदरानू हई ने तो एमने आपचो अने एक खुशी मेड़ाव जो, ए आंतर सुख मलशे मने घणा एवी स्रियो मले प्रसंगे प्रसंगे नभू नभू का एकतो हवु जो ये नावे आतो बव करियो जुदू थाई गवू मने एम थाए के ओल्डी इस गोल्ड आपणी पासे आपड़ा जे आत्माना गुणो छे आपणी पासे जेटलू छे एटलू आपड़ू सारू केम नथी आपड़े मानी शकता के स्विकारी शकता त्यां संतोशनों अभ्भाव छे माटे अपरिग्र नथी था तो लालसा छुटती नथी अने ज्यारे अपरिग्र आउशा ने त्यारे फट्ट देने छुटी जसा एक सेकेंडनी वार नहीं लागे छोडता केम काण के त्यां मोह नथी राग नथी ध्वेश नथी के कोईक लईजशे एवुपण नथी विचाराव तो आपने समझे आवे एनना नसीब नुँँ अशे तो ए लईजशे अने खरे खर करूँछे के हमेशा एक वस्तु याद राखवी के मारू छे ते जतू नथी अने जे जाई छे ते मारू नथी खाली आटलू आपनने जो याद रही जाए ने तो अ परिग्र सदाई जाए गणुछे अवे बहु नथी वसावू केटलू वसावसू पाच्चु येने अवेरवानू केटलो समय वेड़फिये छे आपड़े एमा एटलो समय जो आपड़े आत्मानी शुद्धी माटे आपी देए ने तो आत्मा नियाल थे जाए आ पाँच यम कीदा चे अना हवे पाँच नियम तरफ चावचु नियम एटला माटे के इश्वरे करू छे के जगत साथे नो तो वेवारतारो बराबर छे के तु आर इतना वर्तन करी शकीष पन तहरू पोतानो शुद्धी तो आत्मा माटे पन कईक अमुक नियम होवा ज जुए जे पोतानी जात साथे ना नियम ने अनुसरे तो ते कईक आगाल लक्ष ने प्राप्त करी शके अनने एना मैटे यमने पाँच नियम आपया चा शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय अनने इश्वर प्रणिधान खुब सुन्दर, खाली पाँच यम चने पाँच नियम होच आटलू सधाई जाए तो योग मार्गूपर चालवा मैटे नू आपड़ू अड़्धू स्टेप आपड़े जीती जहिये चे शौच, शौच अटले शुद्धी, शौच बै प्रकार नी कई छे, आंतर अने बाहिया स्नाना दी वगरे मन मुत्र त्याक के मुख शुद्धी जी करिये छे ते बाहिया शुद्धी छे, पण आंतर शुद्धी बहु जगत्य नी छे मन नी शुद्धी पण एटली जगत्य नी छे, आपड़े जे आहार लईये छे न, ए आहार तो आपड़े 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 शरीर ना ओर्गेंस ने चलावा माटे लईये छे शरीर नो आहार शुच छे जे फूड आपड़े अंदर नाखिये छे, शरीर में, ए तो आपड़े आपड़े शरीर ना ओर्गंस ने चलावा माटे लईये छे काण के ए जठर ने, जे पण पाचन शक्ती छे, पाचन क्रिया करे छे, एज आपड़े एना द्वारा चाली शके छे के बहुत सरस्य इतना वर्क करी शके छे, एने टाइम टू टाइम आपड़े आपड़े एटले एनी सिस्टम फोलो कर चे पण आपड़े आपड़ी सिस्टम के विरितना फोलो करवानी चे, मननी शुद्धी वड़े, आंतर शुद्धी, शौच नहीं होई, तो अंदर नो आहार पण आपड़े जे नाखिये चे ने ताम सीख होई चे केचे न अन्नेवु मन, मन चंगा तो कथरोट में गांगा, एना माटे मननी शुद्धी खुब जरूरी कई चे पाणी पिवो, तो पण घुटडे, घुटडे, मननी शुद्धी करता रो खुब सुन्दर कई चे, एटलेज, शौच बे प्रकार नी कई चे, शरीर नी आने मननी जो मननी शुद्धी आवी जाए ने, तो पर्णा माटे खुबत शुद्धेवा भाव आवी जाए कोई व्यक्ति क्यारे बिजी व्यक्ति प्रत्ये, बायस माइड थी ना विचारे, अथवा तो हम्मेशा समुभाव थी जरे अने खुबत सुन्दर रीते वर्तन करी शके वुँ क्यारे जोयू छे क्या कतो कई कतो हालिज जाए, पन त्यारे मननी शुद्धी बहुच कैम में आवे मन केड़वा एलू है ने, तो एनो स्विकार थे जाए के जवालाने, एनो स्वभाव छे पन मारे मारो स्वभाव नाथी बगाडवानो, छोड़ो, छोड़ ता शिखवाड़ी दे आपने एल्ले आ मनिनी शुद्धी आपने गई छे, तो शौच एल्ले आंतर शौच आने बहुच आपया शौच करोड़ पती बनवानी इच्छा धरावनारा केटला, करोड़ पती ने जुओ एटले आपने हम था के हुँपन क्यारे कावू, बनीश अन्ने योग पुरुशोने, जोईने एमना जेवा बनवावालानी इच्छा केटली तात पर यह एक एवानू छे के जो आपने बाहिया सुख में एटला राची ने आपने विचारेश के हुँपन क्यारे करोड़ पती बनवाव तो हुँँ आए बदो सुख वैवाव बद्दूज पामी शकू, पन प्रभूने जोईने, के योगिश्वरने जोईने योगत् एमा तो कायमी आनंद मालेचा, अद्भूद वैवाव बद्दूज तो एच्छा क्यारे केडवीश्वू? एच्छा योग थी केडवाईच्छा अन्ने एना माटे संतोष जोईए, भरत चक्रवर्ती महारा जानुखू बद्भूद वैवावान ना दिक्रा, पुत्र, चक अत्यार ना अबजोपती तो कहीं जिन थी? चक्रवर्ती महारा जा बरत चक्रवर्ती है, जहरे एक दिवस छो खंड जीती लीता, खंड देश नहीं, खंड जीतिया, छो खंड एवो ए चक्रवर्ती हैनो वईभाव केड़ो हशे, खाली कल्पना मात्र करो, अने एक दिवस अरिसा सामे उभारेना जस्ट एमने जोयू के बई, आंगली मा वीटी नथी, तो आंगली शोबती नथी, पछी विचारायो के अरे, तो आ शरीर केवो लाक्षे? शरीर प्रत्ते तो क्या आरे जोयूज नथी में? एले बद्धा जाबूशन उतारीने जोय अने एक क्षण मात्रमा ग्नान लाद्यू के अरे, रे, रे जीव हुँ आटला वईभाव पाछल भागू छू, अने आ आत्मा जे शरीर मा रव चे, एतो मलमुत्र थी युप्त छर, चामडी मासना लोंदा मात्र छर, अने एनी पाछल आटलो राग? अने मारा पिताजी खुब सुन्दर एवु साधी गया, तेमने दिख्षा लेली दीछे, रुशब देव भगवान, त्यारे खुब सुन्दर इतना दिख्षा नो, पोतानो काल पसार करी रिया चे ने हूं, आ छो खंड जीत्या आटलू बदू, शाषन मरी बास आटलू ब अगर बद्धूज एट टाइम त्याग कर्यों, त्याग इले पलायन वृत्ती थी पन नहीं, खुब सुन्दर रिते सौपी ने, अने खुबत सरस रितना नी कलवू, पोतानो कर्म पूरी रितना, संपोण रितना निष्ठा थी पूरू कर्वू, अने पच्छी त्याग व पन कर्म कर्वाना, तमारी निष्ठा ना डर थी जो तमे भागी जाओ छो तो ये पलायन वृत्ती केवाई, तो त्याँ अस्ते ही लागू पड़े, कर्म चोरी, काम चोरी, अने तरत तज तेमने संतोष ने केळव्यो, पहुत हईगो, आ संतोष जो आपडामा आवी जाए तो बध्धु जुन्याल थेई चाए, आजे आ काले पेलू परम दिवस भी जुएनो कोई अन्तज न थी, और संतोषी जीवनो क्याए रे अन्त न थी आवतो, माटे संतोषी रूपी जीवन केळवू जो ये, थोड़ू छे, बहुत हेगो, हुँ घणा अब जो पती ने प माने घणी वका तेम केचे के मालावन, मारी इच्छा छे के जीवन पुर्तु मेडवी लव, एदले मारे वी आरेस लेए लेवू छे, एदले हुँ पुछू के, पैसानी तो दरेक शने आया जमानामा जरूर पड़े चे, और छोड़ू आनो विच्यार, एदले के, आनो को कोई अन्तज ना थी, पड़ हुए हुँ मानू छू के, जीवन जीवा पुर्तु जो मारी पासे हुए, और अमुक द्रव्य, एदले के, धन मारी पासे एटलू छे के हुँ मारू जीवन जीवी शकेश, तो जीवा मेटे जोई है के एटलू, सवर साथ नी बे टाइम नी र करवी छे, त्यारे मने अब जोपती करता, पण ए अपर मीडल क्लास नी व्यक्ति ने हुँ सेल्यूट करू छो, कारण के त्यां एट पर्णू वीचारी शकेश, और जे पर्णू वीचारे ने एज पोतान पामी शकेश, बीजानू क्यारे जे नथी वीचार, तो एपोतान आत्मा क्यारे शुद्ध नथी करी शक्तो, के एने पामी नथी शक्तो, कारे एने बीजानू दूख सुछे ने एपण नथी खबर पड़ती, सुखनी वाद तो जवाद, सुख तो जे छे ने ए ब्रांती शे नी, क्षणिक छे, आजे भू मजा आई, मजा पती गई, पची शुद्ध रात्रे सुई गया बीजे दिवस सवार उठीन, के आजे मजा नथी, एले मने प्रश्ण थाये के तो गईकालनी मजा क्या गई, खुशी तो हम्मेश आपनी साथे रेवी जुए कान के ये आत्मिक छे, मूड एटले शुद्ध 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 दिए कशुज पामी शकातू न थी, पची आवेचे तप, खुब अधबुद एवु आ तप समझाविए छे, बाहिया तप ने आंतर तप, बे कहा चे, आपणामा, एना थी पन पर एक वस्तु आजे समझाविश के तप एटले शुद्ध आपने जे एकाशनू, बीाशनू आमबेल उपवास आबदू जे करिये छे एट तप छे, खरेखर तप छे, एतो आपणी स्वादेंद्रिया ने केडववा माटेनू तप छे, पन तप कोने केवाई जे द्वंद सहन करी शके, जे परमात्मा एकरी ने बतावियो तू, आटला उपसर्गो थयाता, पन छता, अडिखमता, स्थीरता, अटलता, एक लेश मात्र पोताना चेरा पड़ पन, आम जर्खी नथी बतावा दीती के मने के एक दूख थाए छे, ए तप छे, अन्या आपणने तो कोई कई जाए तप पन, आपणे आम सम समीन सालू, मने सम्भडाईग, सम्जेच्छू एना मनमा हूँ कोण, नथी छोड़ी शक्ता, आ हूँ पनू, खरेखार तप शूँ छे, तप एटले द्वंद सहन करवा, तड़को, छाइडो, चड़ती, पड़ती, मान, अपमान, आप बद्धूज जे सहन करी जाए, अन्ये सम्भाव थी आगलवदी जाए, ते तप छे, मारा था कि जो कोई बीजाने पण उद्वेक थतो होई, तो मारे त्यान जवू जोईए, तो यह मारू तप छे, कारण के हुँ जेश, तो यहने कईक उद्वेक था शे, ना करता के सारू के हुँ, शान्ती थी ये करू, पचि यहावेचे स्वाध्याय अन्ये इश्वर प् अध्यायन करवू, हुँ कौण छू, मारू कर्म छू, मैं शा माटे यहाँ जन्म लिदो छे, पोताना आत्माने पामवा माटे नुझे अध्यायन करो, यह स्वानू अध्यायन छे, अन्ये शुरूत ग्नान, एडले के जे शास्त्रों ने वाची औने जे लेवा जेवू, जे ग्नान लेवू, ते सु अध्यायन छे, अन्ये इश्वर प्रणिधान, खुबज मोट्टामा मोट्टू आ जेने कहेलो नियम, के हुँ जे पण कई कर्म करू छू, तेमा फक्त अने फक्त हुँ निमित मात्रा छू, एम जो मानो ने, तो ए अभिमान जे आवे छे, ए अ पहम नो ती आग ठेई जाए, अन्ये ये दे आग ठेई जाए, तो आ पांचे यम अने पांचे नियम सधही जाए, अन्ये नियम सधही जाए, तो पछी आसन मां श्थीर्ता हावे, कोई पन प्रवरुत्ति, आप के हुँ, आप अपने झेपन जे करी शकीत सेま davon स्थीर्ता क शोट माँ हाफे छे, एनु आयुशे बहु थोडु होई छे, अने काचबो एक मिनिट ना चारज श्वास ले छे, अने एनु आयुशे तो दिर्ग होई, पन निरोगी होई छे. आपने इए आयुशे माटे ने इजेटलू पन आपड़े जीवन लेइन आवे छे, एटलू निरोगी जीवन जिवा माटे प्राणायामने सादो. अने पछी, आजे 22 चार पते, एपछी आवे छे, प्रत्याहार धाना ध्यान अने समाधी. आ आठंगो एमा प्रत्य हार आवे छे जो प्राणाया मने आसन मा स्थिर्ता अने द्रडता केडवी तो प्रत्य हार मा इंद्रियो प्रत्यनी सनलिन नता आपणे केडवी शक्ये छे आपणी प्रत्य किंद्रियोंने केवी रितना क्यां केटला विनय अने विवेक मा राखवी एनी जो आवड़त आवड़ी जाए ने तो ए आत्मा सधही जाए पछी धाणा तरफ जाव के आपणे प्रतिक्रुती बनावी के इश्वर आवा हता अने एमनु स्वरू पावु हतु तो मारे आवा बनवा माटे तेमनी धाणा करवी जोईए एनु आपणे बहुज दूर उप्योग कर्यों छे अने आडंबर पन एटलो कर्यों छे मुर्ति पुजाना आते ये बुद्धा ने देखाए छे एना होवु छोईए ए फक्त धाणा एटला मैटे छे के तमने समाधी स्वरू शुदी लई जवा मैटे ए धाणा कई गेन करो आपणे कोई पन प्रसंग करवो होई घर मा तो आपणे पहला एनने धारिये छे विज के अटला अटला कामों हुँ जो एका ग्रथाती पत्ताविश्टो महरो प्रसंग खूब सरस्था सा अने जार प्रसंग एकदम सरस्थे ही जाए त्यरे जे आनन्द मले छे ते समाधी स्वरू फोई छे अने ए समाधी ने पामबा मैटे ए आत्मानो आनन्द ने पामबा काते योगनी साधना करवी खूब जरूरी छे जीवनमा घणा प्रकारना व्यक्तित्व मलता होई छे गणा अखो दिवस पतानी जातने शाप जापता कले आशू मने जीव मलेुचे आशू जीवन मलिँचे आमा कशो भलिवार नाथी मारे तो आम मारे रोजना ककळाट मार आतलू आम, एवा जीवो प्रत्य घणिक वखत दया आपती होई छे, अने घणा जीवो एवा होई छे कि आनन्द मही रहता होई छे, अभिनन्द न आपय छे पोता नी जातने के हे इश्वर, तेम अने मनुष्य भव आपयो, ते बदल आपनो खुब-खुब बाबार, केम का के कर्मनीष्ट छे, मारे जे पन कई कर्म करवानू छे, तेमा हुँ शुद्ध अने सत्वने पामू, अने घणा पोताना जीवन विशे सक्रिय होई छे, के मारे जीवन के वू जिवो, अने जीवन के वी रिते बनावू, आ त्रोणे व्यक्तित्वमा फरक छे, पहला ने जी दुखी छे, तेना हमदर्दत थवाए, बिजा माटे के जी खुष छे औने तेने सकारात्मक्ता छे, माटे तेने अभिनन्द ना पोचू, पन् त्रीजू जे व्यक्तित्वा छे, ते तेनी समजण खेलवे छे, अने जो समजण खेले ने, योग सधाई जाए, तो आत् आपने जीवन केवु जीवु छे, योग खुब सुन्दर छे, त्यारे चारे तरफ फेलाएलो छे, तैनी खुब खुब एवी अडविटाइज माइन पन एटलीज थाये छे, प्रचली एटलू ज पामेयो छे, पन योगने खरे खर आपने जीवन मा केवी रिते उतारवो, ए खुब अदभूद एवी कड़ाँ छे, एक ग्णान छे, अन्य जो ए उतारिये, तो आपना शरीर ना गणा बदा रोगों प्रत्ते आपने खुब अद सुन्दर रितना, आपने आपनी जात थीज, ए रोगोंनो नाश करी शक्किये छे, हुँ गणी वखत कहती हो छुँ के अमुक ताकात आपने आपना मन मा आने आपना शरीर मा केवी रिते केडव वी, मन ने एटलूक पॉजिटिव केडवो विजुलाइज करो, के हुँ एक निरोगी शरीर धरावतो जीव आत्मा छु, पछी क्यारे ए रोग, रोग ने जारे आपने एकसेप्ट करिये छाने, स चरीर ने आवियू छे, ओके, हुँ समता भाव थी एने जोईलाव छु, मारे एमा केवी रितना परिवर्तन लावी, अने मन ने केडवी, समता, स्थीरता, द्रडता, अने सात्विकता, हमेशा सत्वन अनुसरो, सात्विक खाओ, आहार पन सात्विक राखीशु, तो मन पन सात्विक खाओ, तो योगनी विध्याने खुब सरस्रितना पामी शकेशु, माटेज, आजे महरू आ प्रवचे ने याँ पुरू करूछु, कई पन भुल्चुक होए, कई शास्त्रवी रुद्ध केवाई गिवाई गिवाई तो माफी मैंगुछु, मने याँ प्रवचे करवानी जे तक मली शे ते बदल मुँ त्रस्रितना पना भार मैंनुछु, अन्ने सर्व जिवोने खमाऊचु, मिच्छाने देखना, जाना, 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 जाना